स्टार प्लस के शो गुम है किसी के प्यार में के आगामी एपिसोड में सावी अप्रत्याशित रूप से एक अधिकारी की जेब से बंदूक निकालती है और उसे समृद्धि पर निशाना साधती है, क्योंकि वह समृद्धि को नहीं छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध है। समृद्धि के साथ एक दर्दनाक मुठभेड़ के बाद सावी अपने परिवार को अस्पताल ले जाती है। पुलिस जांच का सामना करते हुए वे अपने परिवार की तत्काल चिकित्सा देखभाल सुनिश्चित करने की गुहार लगाती है। दुखी सावी अस्पताल में डॉक्टर से विनती करती है और भगवान गणेश से मुक्ति के लिए प्रार्थना करती है। इस बीच होश में आने पर ईशान को सामने आ रही त्रासदी के बारे में पता चलता है। जैसे ही सावी ने ईशान के सामने अपनी हताशा व्यक्त की, एक फ्लैशबैक में चव्हाण परिवार को समृद्धि से बचाने के उसके साहसी प्रयास का पता चलता है। हालांकि टकराव से एक अनपेक्षित विस्फोट होता है, जिससे उनका भाग्य बदल जाता है। जैसे ही ईशान सावी को सच्चाई बताने की तैयारी करता है, चव्हाण परिवार के एक जीवित सदस्य की खबर बीच में आ जाती है, जिससे दर्शक इस नाटक के बारे में सस्पेंस में पड़ जाते हैं। समृद्ध और मंदार खुद को पुलिस हिरासत में पाते हैं और उन्हें पुलिस स्टेशन ले जाया जाता है। सावी के आने पर वह समृद्धि को खोजती है और उसे देखते ही नियंत्रण खो देती है, उसकी ओर बढ़ती है और उसका कॉलर पकड़ लेती है। गुस्से में वह सवाल करती है कि जब वह समय पर स्थान पर पहुंच गई थी तो उसने ऐसी हरकतें क्यों की। पुलिस उसे रोकने के लिए हस्तक्षेप करती है। नियंत्रण हासिल करने का प्रयास करते हुए सावी अप्रत्याशित रूप से एक अधिकारी की जेब से एक बंदूक निकालता है, जिसका लक्ष्य समृद्ध है। दया की गुहार लगाते हुए समृद्धि को तनावपूर्ण स्थिति का सामना करना पड़ता है और पुलिस इंस्पेक्टर आपस में गोलीबारी से बचने के लिए सावी को तुरंत ट्रिगर छोड़ने की चेतावनी देता है। निडर होकर सावी ने दावा किया कि इस बार गोली आकस्मिक नहीं बल्कि जानबूझकर मारी जाएगी और उसने समृद्धि को नहीं छोड़ने का दृढ़ संकल्प किया है। गोली की आवाज गूंजती है, जिससे हर कोई सदमे में आ जाता है।